प्यमूदी जी सेवन आउट्री शिखर समेलन में हिस्ता लेने के लिए इटली पहुँच चुके हैं तीसरी बार प्रधानमंत्री बरने के बाद प्यमूदी की ये पहली विदेश स्यात्रा है इटली में इस बार की जी सेवन समेलन का मुद्दा ही आर्टिफिशल उर्जा, एफ्रीका और भू मद्धिसागर प्रधानमंत्री नरिंद्र मोदी अपनी सियात्रा के दौरान इटली की पीम जॉर्जिया मैलौनी के साथ दुविपक्ष्य बैठक भी करेंगे इसके अलावाद दूसरे देशों के साथ दुविपक्ष्य वारता करेंगे तो इटली पहुंच गए हैं प्रधानमंत्री नरिंद्र मोदी जी सेवन का शिखर समिलन जहां पर इटली की पीम जॉर्जिया मैलौनी से भी दुविपक्ष्य वारता करेंगे अगनिवीर योजना से जुड़ी बहुत बड़ी ख़वर के लोकसभा चुनाव में सबसे चर्चित मुद्धों में एक अगनिवीर योजना पर बहुत जल्द बड़ी ख़वर आने वाली है दावा किया जा रहा है कि अगनिवीर योजना में बड़े बदलाव की तैयारी हो रही है मोदी सरकार इस योजना का रिवियू कर सकते के इंडिया की सरकार आएगी अगनिवीर योजना को उठा कर हम कुड़े दान में फेग देंगे और मैं समझता हूँ कि इलेक्शन का प्रभाव भी पड़ा है अगनिवीर के खास तोर में उत्तरप्रदेश और बाकी जगा में अगनिवीर जो 24 के चुनावी पत पर सबसे जवलन्त मुनता रहा अगनिवीर जिसे विपक्ष के बड़े बड़े नेताओं ने चुनावी मंच पर उठाया अब उस अगनिवीर योजना में बदलाव की सुगवगाट शुरू हो चुकी है क्योंकि इस मुद्दे का असर सियासी घमासान से लेकर चुनावी परिणाम तक में देखने को मिला अगनिवीर को लागू हुए देड़ साल का वक्त हो चुका है और इन देड़ साल में इसी स्कीम को रिव्यू किया जा रहा है अब सूत्रों से खबर है कि Department of Military Affairs ने तीनों सेना से इस पर रिपोर्ट मांगी है यानि अगनिवीर योजना में कुछ बदलाव हो सकते हैं अगनिवीर जवानों का कार्यकाल बढ़ सकता है अभी अगनिवीर जवानों का कार्यकाल चार साल है 25 फिसदी रिटेंशन की स्कीम में बदलाव हो सकता है सेना इस बात पर चर्चा कर रही है कि अगनिवीरों के लिए ट्रेनिंग पिरिड को आम सैनिकों के लिए निर्धारित ट्रेनिंग की तरही किया जाए जबकि उनके सर्विस टाइम को बढ़ा कर चार के बजाए साथ वर्ष किया जाए जिससे उन्हें ग्रेचुएटी और पूर्व सैनिक होने का दर्जा दिया जा सके यानि जो मुद्दा चुनाव के वक्त उठा अब उस पर मन्थन शुरू हो चुका है अगनी वीर से जुड़े मामले पर आने वाले दिनों में किन सरकार के द्वारा कुछ बड़े फैसले लिये जा सकते हैं जिस तर से बड़े फैसलों के अगर बात करें तो जिस तर से उनके जो सिवाकाल की जो अवधी पहले से तै थी चार साल, चार साल की अवधी को बढ़ा करके साथ से आठ साल किया दा सकता है राहूल ही नहीं सपा परमुक अखिलेश यादव भी इस योजना के विरोध में रहे हैं अखिलेश के मताबिक ये योजना अस्विकार यह है अगनिवीर योजना को युवा कभी सुइकार नहीं कर सकते देश की सुरक्षा के लिए अगर सिर्फ चार साल की नोखरी देंगे और उसमें भी आपको कोई सुइधा नहीं मिलेगी और देश के लिए मढ़ने पर सैनिक को संमान नहीं मिलेगा इन चार वर्षों के भीतर कोई भी इस नोकरी को स्विकार नहीं करेगा और गरीबों की मदद करने की पॉलिटिक्स हो राजनेती हो अगनी वीर अब भाईया मैं आपको बता रहा हूँ अब हमारे पास पार्लिमंट हाउस में सेना बैठी हुई है सेना बैठी हुई है इस बाहर हमारी पूरी कोशिच होगी ओपोजिशन में बैठे है मगर अगनी वीर को ओपोजिशन में रच करने की कोशिच करें मैं समस्ता हूँ अगनी वीर ववस्ता तुरुंत खतम होनी चाहिए सरकार को स्विकार करना चाहिए कि उनकी गलती है कि उन्हें अंग्नीवीर जैसी वरस्ता नहीं लानी चीए और नके बल अग्नीवीर वरस्ता खतम होनी चीए बलकी बहुत से नौज़मान जिनको नौजगा नहीं मिल पाया फौज में जाना चाहते थें उन्हें उम्र की छूट भी देनी चाहिए दरसल अगनीवीर योजना पेंशन बिलको कम करने और सशस्त रुबलों में युवाओं की भर्ती को बढ़ावा देने के लिए शुरू की गई थी हाला कि नए भर्ती किये गए सेनिकों के बीच ट्रेनिंग और विशेशक्यता की कमी को लेकर चिंताएं जताए गई ये योजना साड़े 17 साल से 21 साल की आयू वर्क के युवाओं के लिए है जिसमें 4 साल की अबधी के लिए भर्ती करने का परावधान है वही 25 परतिशत अगनीवीर को 15 साल तक बनाए रखने का परावधान है योजना के मताबिक 75 परतिशत अगनीवीर जो 4 साल में रिटायर ह उन्हें 12 लाख रुपए एक मुश्ट दिया जाएगा अब खबरे हैं कि सशस्त्र बल सेन्य भरती के लिए अगनिपत्थ योजना में संभावित बदलावों पर चर्चा कर रहे हैं इसमें बदलावों के लिए मुख्य पहलू 25 परतिशत रिटेन करना और ट्रेनिंग पीरियड वाले मुद्दे हैं जिनको लेकर अंदर खाने चर्चा शुरू हो गई है ब्यूरो रिपोर्ट निउस एटीन